जननीं शारदां देवीं रामकृष्णं जगद्गुरुं पादपद्मे तयो श्रुत्वा प्रणमामि मुहुर्मुहुः। नमः श्रीयतिराजाय विवेकानन्दसूरये सच्चित् सुखस्वरूपाय स्वामिने तापहारिणे। हम लोगों ने देखा था किस प्रकार से स्वामी विवेकानंद जी की गुजरात यात्रा के दौरान स्वामी जी आते हैं पोरबंदर, पोरबंदर से फिर द्वारका का दर्शन करते हैं और फिर द्वारका के बारे में हम लोगों ने बहुत सारी बातें की और फिर द्वारका से स्वामी विवेकानंद जी वापस लौटते हैं जूनागढ़। अभी तक जो हम लोगों को रिकॉर्ड मिले उससे ऐसा प्रतीत होता है कि स्वामी विवेकानंद जी जूनागढ़ से ही भुज की ओर रवाना हुए थे। क्यों भुज गए थे? स्वामी जो हरिदास बिहारीदास देसाई, जो कि जूनागढ़ के दीवान थे, उनके एक परम मित्र थे जो उस समय भुज के दीवान थे और उनका नाम था मोतीलाल लाल भाई। तो ये इनके ऊपर उन्होंने परिचय पत्र लिख दिया और स्वामी जी उनसे मिलने के लिए जाते हैं और शायद उद्देश्य यही रहा होगा कि कच्छ में भी कई तीर्थ स्थान हैं, उनका दर्शन करने का ही उनका उद्देश्य होगा, ऐसा हम समझ सकते हैं। तो स्वामी जी जब गए भुज में तो कम से कम दो बार कच्छ गए हैं, तो दूसरी बार तो हमको मालूम है कच्छ गए हैं, वो समुद्र के माध्यम से गए हैं, स्टीमर के द्वारा गए हैं, क्योंकि स्वामी अखंडानंद जी उनके पीछे पीछे थे, इसलिए हमको मालूम है स्वामी अखंडानंद जी महाराज के वृत्तांत से। परंतु पहली बार वे जब गए तो वे समुद्र यात्रा के द्वारा नहीं गए, परंतु वे पैदल चल करके गए। क्यों हम लोग ऐसा करते हैं, कहते हैं, क्यों अनुमान ऐसा करते हैं? उसका एक कारण है कि स्वामी विवेकानंद के जीवन चरित्र में लिखा है कि वे जब कच्छ, कच्छ की यात्रा कर रहे थे तब उन्होंने रण प्रदेश में से जब जा रहे थे तभी उनको mirage दिखा था, मरीचिका का अनुभव हुआ था। ऐसा first edition of life by Swami Vivekananda East and West Disciple में भी लिखा है। और स्वामी जी स्वयं ज्ञान योग के में जो ज्ञान योग के जो प्रवचन है उसमें कहते हैं उसमें ज्ञान योग में जो प्रवचन, उसमें एक, एक प्रवचन है the real and the apparent man, मनुष्य का वास्तविक और प्रातिभाषिक स्वरूप, जहाँ पर कि स्वामी जी बताते हैं कि हमको हमारा जो सच्चा स्वरूप है, हम लोग अभी अपना अपने को बद्ध मानते हैं क्योंकि हमको अपना सच्चा स्वरूप पता नहीं है। हमारा सच्चा स्वरूप है, हम नित्य शुद्ध बुद्ध आत्मा हैं और यह जो स्वरूप है वो प्रातिभाषिक है और बाहर जो कुछ हम संसार देखते हैं वो भी उसके पीछे भी वही ब्रह्म विराजमान है, सर्वम खलु इदम ब्रह्म। पर हमको ये विभिन्न प्रकार के नाम और रूप से, नाम और रूप के वाला यह जगत हमको अभी दृष्टिगोचर होता है। तो यह सब माया है। ये माया किस अर्थ में है उसके लिए बहुत विस्तार से उन्होंने माया के ऊपर कई प्रवचन दिए हैं ज्ञान योग में, बहुत सुंदर। तो उन सब की अभी चर्चा हम नहीं करेंगे। हम तो अभी एक ही पैराग्राफ का छोटा सा हिस्सा लेंगे कि जिससे हमको यह, जिसमें यह प्रमाणित होता है कि स्वामी विवेकानंद जी कच्छ में पैदल यात्रा की थी उन्होंने। स्वयं बोलते हैं, एक बार मैं पश्चिमी भारत में हिंद महासागर के तटवर्ती मरुस्थल में भ्रमण कर रहा था। बहुत दिन तक निरंतर पैदल भ्रमण करता रहा। तो कहीं पर भी हमको सागर के किनारे के नहीं मिलता है, क्योंकि जैसा हम जानते हैं कि स्वामी जी वहाँ से उत्तर प्रदेश से आए राजस्थान, राजस्थान में तो मरुभूमि है पर समुद्र नहीं है। और फिर यहाँ पर आते हैं, यहाँ तो समुद्र ही समुद्र है चारों ओर, सौराष्ट्र के काठियावाड़ के आसपास। और यहाँ मरुस्थल भी है कच्छ में, मरुस्थल भी एक तरफ और एक तरफ समुद्र है, ये एक ही जगह है। फिर यहाँ से तो महाबलेश्वर जाते हैं, महाबलेश्वर बम्बई जाते हैं, बम्बई में समुद्र है पर मरुस्थल नहीं है। फिर महाबलेश्वर जाते हैं तो वहाँ से फिर कन्याकुमारी, कन्याकुमारी में तीन समुद्र है पर वहाँ मरुस्थल नहीं है। तो एक ही जगह पर हम मिलती है। और वैसे कच्छ ऐसा कहा भी गया है फर्स्ट एडिशन में कि कच्छ में, यहाँ पर भी उन्होंने कच्छ का नाम नहीं दिया है, पर ये हमको उसका, हम उसको अनुमानित, हम उसका अनुमान कर सकते हैं कि ये कच्छ है। एक बार मैं पश्चिमी भारत में हिंद महासागर के तटवर्ती मरुस्थल में भ्रमण कर रहा था। बहुत दिन तक निरंतर पैदल भ्रमण करता रहा, किंतु प्रतिदिन यह देखकर मुझे महान आश्चर्य होता था कि चारों ओर सुंदर सुंदर झीलें हैं, वे चारों ओर वृक्षों से घिरी है। झीलें भी हैं पानी की, चारों ओर वृक्षों से घिरी हैं और वृक्षों की परछाई जल में पड़ रही है।
मैं अपने मन में कहने लगा, कैसे अद्भुत दृश्य है ये, और लोग इसे रेगिस्तान कहते हैं। कितने मूर्ख हैं, इतनी सुंदर जगह है, इसको रेगिस्तान कहते हैं। एक मास तक वहाँ मैं घूमता रहा और प्रतिदिन मुझे वे सुंदर दृश्य दिखाई देते रहे। एक दिन मुझे बड़ी प्यास लगी। मैंने सोचा कि चलूं वहाँ एक झील पर जाकर प्यास बुझा लूँ। अतएव मैं इन सुंदर निर्मल झीलों में से एक की ओर अग्रसर हुआ। जैसे मैं आगे बढ़ा कि वह सब दृश्य न जाने कहाँ लुप्त हो गया। और तब मेरे मन में एकदम यह ज्ञान हुआ कि जीवन भर जिस मरीचिका की बात पुस्तकों में पढ़ता रहा हूँ, यह तो वही मरीचिका है। थ्योरेटिकल ज्ञान उनको था, सुन के रखा था, पर पहली बार प्रत्यक्ष अनुभव हुआ ये मरीचिका का। हम लोग को कभी-कभी रेगिस्तान में नहीं भी होने पर भी देखा होगा, कभी-कभी कोई बड़ी कड़ी धूप रहती रास्ते पर भी हमको ऐसा लगता है कि वहाँ पानी है, कुछ है, पर वो तो क्षणिक ऐसा प्रतीत होता है। पर यहाँ पर तो ये बहुत ही अच्छी तरह ये मरीचिका दिखती है रेगिस्तान में। और, और भी कई पुस्तकें प्रकाशित हुई जिसमें यह कहा गया है कि कच्छ में कई जगह पर यह मरीचिका बहुत सुंदर उसके दृश्य दिखते हैं, ऐसा प्रमाण कई किताबों से मिलता है। तो स्वामी जी कहते हैं ये सब कहाँ दृश्य विलुप्त हो गया। तब मेरे मन में एकदम यह ज्ञान हुआ कि जीवन भर जिस मरीचिका की बात पुस्तकों में पढ़ता रहा हूँ, यह तो वही मरीचिका है। और उसके साथ साथ यह भी ज्ञान हुआ कि इस पिछले मास प्रतिदिन मैं मरीचिका ही देखता रहा, पर कभी जान न पाया कि यह मरीचिका है। दूसरे दिन मैंने पुनः चलना प्रारंभ किया, फिर से वही सुंदर दृश्य दिखने लगे, पर अब साथ साथ यह ज्ञान भी रहने लगा कि यह सचमुच की झील नहीं है, यह मरीचिका है। बस इस जगत के संबंध में भी ठीक यही बात है। हम प्रतिदिन, प्रतिमास, प्रतिवर्ष इस जगत रूपी मरुस्थल में भ्रमण कर रहे हैं, पर मरीचिका को मरीचिका नहीं समझ पा रहे हैं। ये हमारी वर्तमान अवस्था है, नहीं समझ पा रहे। हमको सब कुछ रियल दिखता है, एकदम रियल, हंड्रेड परसेंट रियल दिखता है हमको सब कुछ। ऐसा लगता है कि बिल्कुल सब कुछ ठीक है, एकदम है, वास्तविक है। एक दिन यह मरीचिका अदृश्य हो जाएगी, पर एक दिन हमको पता लगेगा, जब वो अज्ञान का पर्दा दूर हो जाएगा, माया का पर्दा दूर हो जाएगा, तब लगेगा अरे ये सब काल्पनिक है, वास्तविक कुछ नहीं है। इसके भीतर की जो सत्ता वह हमारे सामने आ जाएगी। बाहर का नाम और रूप जब निकल जाएगा मोह के, अज्ञान के, इस पर्दे के दूर होने के द्वारा, तब पता लगेगा अरे ये तो सब पूरी मरीचिका थी, ये सब काल्पनिक काल्पनिक थी, कल्पना थी। फिर क्या होगा? प्रतिवर्ष इस एक दिन वह मरीचिका अदृश्य हो जाएगी, पर वह फिर से आएगी। शरीर को पूर्व कर्मों के अधीन रहना पड़ता है, अतः वह मरीचिका फिर से लौट आएगी। जब तक हम कर्म से बंधे हुए हैं तब तक जगत हमारे सम्मुख आएगा ही। नर, नारी, पशु, उद्भिद, आसक्ति, कर्तव्य सब कुछ आएगा, पर वे पहले की भांति हम पर प्रभाव न डाल सकेंगे। इस नवीन ज्ञान के प्रभाव से कर्म की शक्ति का नाश हो जाएगा, इसके विष के दांत टूट जाएंगे, जगत हमारे लिए एकदम बदल जाएगा। क्योंकि जैसे ही जगत दिखाई देगा वैसे ही उसके साथ सत्य और मरीचिका के भेद का ज्ञान भी हमारे सामने प्रकाशित हो जाएगा। ये स्वामी जी किस कॉन्टेक्स्ट में बोल रहे हैं, किस संदर्भ में बोल रहे हैं कि जो जीवन मुक्त जिनकी अवस्था हो जाती है, जिनको ज्ञान हो जाता है, आत्मज्ञान हो जाता है, वास्तविकता का ज्ञान हो जाता है कि यह जगत क्या है, वो कुछ भी नहीं है, ये सब वह सब नाम और रूप से आच्छादित वह एक परम चैतन्य तत्व मात्र है। तो वह उसके बावजूद भी कुछ दिनों के लिए शरीर जब रहता है प्रारब्ध कर्मों के कारण, तो उस समय फिर से वही माया आती अवश्य है, फिर से वही दृश्य आते अवश्य हैं, फिर से वो कर्तव्य, फिर से आसक्ति आती अवश्य है, पर वो काट नहीं सकती, उसके दांत खत्म हो जाते हैं। क्यों? जैसे ही वो भ्रम आता है उसके साथ साथ ज्ञान भी आता है, अरे तुरंत आता है, अरे ये मरीचिका है। तो जैसे पैदल चलते समय स्वामी जी को फिर से दिखा, फिर से जल दिखा, फिर से झील दिखी, जैसे जल जाने के लिए तत्पर हुए तुरंत अरे नहीं नहीं भाई, ये तो जो देखा ना वही मरीचिका है, तुरंत उनको ज्ञान हो गया। तो उससे वो डिल्यूडेड नहीं हुए, उससे वो मोहित नहीं हुए, उससे वो चलित नहीं हुए। तो यही बात है। ये एक बहुत बड़ा संदेश उन्होंने ज्ञान योग के प्रवचन में, बहुत ही उनका यह बहुत ही फेमस लेक्चर है, सुप्रसिद्ध उनका यह प्रवचन है, real and the apparent man, मनुष्य का वास्तविक और प्रातिभाषिक स्वरूप, और अपने स्वयं के अनुभव के आधार पर ये कहते हैं कि यह जगत सारा वो मरीचिका के समान ही है।
और उनको खुद को इसमें, इस अनुभव से पास होना पड़ा था। तो जो भी हो, यह एक बहुत बड़ा उनको अनुभव Kutch जाते समय होता है स्वामी विवेकानंद जी को। और फिर वे वहाँ पर लंबी यात्रा करके भुज पहुँचते हैं। गुजराती में एक कहावत है, मिथ्या माया मोह एवा जांजवाना जड़ जेवा। <laughs> बहुत सुंदर कहावत है कि जिस प्रकार से ये ये पूरा जगत है वो मिथ्या माया मोह जैसा है। किस प्रकार से? उपमा क्या है? जांजवाना जड़ जेवा। जिस प्रकार से जांजवा मतलब ये मरीचिका, मरीचिका का जल जितना सत्य है उतना ही सत्य ये जगत है, मतलब असत्य है। ये बहुत अच्छा कहा। जो यह अब ये Kutch के कौन से रण से आए होंगे? दो रण हैं Kutch में, एक छोटा रण है little Rann and the bigger Rann, बड़ा रण भी है। तो हमको ऐसा लगता है कि बड़े रण में जाने का तो कोई प्रश्न उपस्थित नहीं होता है, क्यों वो जाएँगे? तो पाकिस्तान, अभी जो पाकिस्तान है उस तरफ से वहाँ पर जाकर के इतना घूम करके क्यों जाएँगे? तो इसलिए हम अनुमान कर सकते हैं कि छोटे रण से जाएँगे। जो छोटे रण से यदि गए होंगे तो उसके लिए दो है, एक तो या वो ट्रेन के द्वारा जूनागढ़ से फिर वह खारा घोड़ा गए होंगे, और खारा घोड़ा मतलब वो हाल का वर्तमान का जो विरमगाम है वहाँ तक गए होंगे, और वहाँ पर से उन्होंने पैदल चलना शुरू किया होगा। वहाँ से रण शुरू हो जाता है, छोटा रण, वो खारा घोड़ा के पास आसपास वहीं, इसीलिए खारा घोड़ा नाम ही दिया, खारा मतलब नमकीन, वहाँ नमक जो होता था, और नमक होता था समुद्र के किनारे, वो रेगिस्तान था इसलिए। तो खारा घोड़ा से वो वहाँ से उन्होंने पैदल चलना शुरू किया होगा और वो भुज गए होंगे। तब करीब करीब एक महीना लग जाता है। तो स्वामी जी ने जो यहाँ कहा है कि करीब करीब एक महीने तक मैं चलता रहा रेगिस्तान में और एक महीने तक मुझे इसी प्रकार का अनुभव हुआ, तो ये एक, एक यह हमारा एक पॉसिबिलिटी है, एक संभावना यह है। परंतु अभी हमारे पास समय बहुत कम है, क्योंकि हम देखते हैं कि स्वामी जी फर्स्ट एडिशन के अनुसार लाइफ तो भी सितंबर के मिडल में आए और अप्रैल के 26 अप्रैल को तो निकल गए, अठारह सौ बयानबे को, अठारह सौ इक्यानवे को आए। तो यह आठ महीने में इतना सारा करना, पोरबंदर में दो तीन बार गए, जूनागढ़ में इतनी बार गए, और इतनी बार यहाँ पर इतनी जगह पर गए, कितनी जगह घूमे हैं अभी हम लोग बताएँगे, तो समय पूरा हमको कम पड़ता है। तो एक महीना यदि इसी में निकाल देंगे भुज जाने के लिए, फिर वापस लौटने का भी समय देना पड़ेगा, तो उसमें एडजस्ट नहीं होता है। तो हमारा ये अनुमान है, अभी ये सब खोजबीन चालू है, और हमारा ये अनुमान है कि वहाँ से जूनागढ़ से हरिदास विहारीदास देसाई ने कुछ व्यवस्था की होगी, चाहे बैलगाड़ी की चाहे घोड़ा गाड़ी की, जिन जिसके द्वारा वे, क्योंकि उस समय ट्रेन शुरू नहीं हुई थी, केवल वो जेतलसर तक ही थे ट्रेन थी, उसके बाद में तो उनको पास ट्रेन नहीं थी। तो हो सकता है कि या तो गोंडल तक गए हो ट्रेन में और फिर वहाँ से उन्होंने घोड़ा गाड़ी कर दी हो, या पूरी जूनागढ़ से घोड़ा गाड़ी कर दी हो, तो फिर वो Rajkot के रास्ते आकर के मोरबी होकर के नालिया, नालिया नाम की जगह है जहाँ से उनको <clears throat> एक खाड़ी पार करनी पड़ेगी नौका से, छोटी सी वो खाड़ी, और वहाँ से फिर पैदल चलते हैं तो वहाँ से केवल चौदह मील होता है भुज। भुज माने भुज का वो Kutch का जो, जो ज़मीन का हिस्सा, तो रण प्रदेश वहाँ से केवल चौदह मील होता है। तो चौदह मील पर चलने में उनको इतना दिन तो नहीं लगेगा, चौदह मील तो तीन या चार दिन मैक्सिमम, बीच में कहीं रात रुके, और ये रात तो रुकना पड़ता होगा, चलने कुछ कम चले होंगे कहीं, ऐसा करते करते, और बहुत कम गांव थे उस वहाँ रेगिस्तान में, बहुत कम गांव होते हैं, तो इसलिए हमारा अनुमान है कि वो करीब एक हफ्ता होगा। हो सकता है कि यहाँ पर ज्ञानियों के लेक्चर जिन्होंने रिकॉर्ड किया वो एक हफ्ते के बदले उन्होंने एक महीना लिख दिया होगा, पर दो बार एक महीना लिखा है। पर हो सकता है क्योंकि एक दूसरी भी पॉसिबिलिटी ये है कि कोई स्वामी जी बोलते मैं चलता गया चलता गया एक महीने तक चला, तो ये थोड़ा सा थोड़ी संभावना कम दिख रही कि एक महीने तक उनको पता ही नहीं पड़ा कि ये मरीचिका है। तो इसलिए, और पानी की प्यास तो लगी होगी, एक दिन नहीं दो दिन नहीं तो एक हफ्ते तक में तो लगी होगी, ऐसा हम अनुमान कर सकते हैं। एनीवे, इसके ऊपर अभी खोजबीन जारी है। जो भी हो, वे वहाँ पर भुज में गए और वहाँ पर जाकर के जो हरिदास देसाई जो थे उनके मित्र मोतीलाल लाल भाई इनसे मिले। ये बहुत ही न-, बहुत ही गुणवान थे, अत्यंत गुणवान वे दीवान जी। न्याय, उनकी न्याय बुद्धि, कुशलता, ईमानदारी, निष्पक्षता, सरल स्वभाव आदि अच्छे गुणों के कारण ये बहुत प्रशंसित थे। न केवल हमारे राजा महाराजाओं में और जो एडमिनिस्ट्रेटर उनमें, पर इवन ब्रिटिश गवर्नमेंट भी उनके गुणों की कदर करती, कदर करती थी। और उनका स-, फिर भी उनका जीवन आडंबरहीन था।
और वो इंग्लिश बहुत अच्छी जानते थे। शायद इसीलिए ये भी एक कारण है कि स्वामी जी के साथ उनकी यह बहुत अच्छी घनिष्ठ उनका संबंध हो गया है। यद्यपि वे काफ़ी उम्र में बड़े थे Swami Vivekananda जी से, 1842 में उनका जन्म हुआ था, तो हम समझ सकते हैं कि कम से कम 21 साल का उनका उम्र उनके बड़े थे। तो हरिदास देसाई के सहपाठी थे, इसलिए हम समझ सकते हैं हरिदास देसाई को पितृतुल्य समझते थे Swami Vivekananda जी, तो उनके सहपाठी हुए। तो परंतु स्वामी जी के साथ उनको बहुत ही मजा आया और बहुत सारे विषयों पर उनकी चर्चा हुई। तो उसमें देश के आर्थिक, औद्योगिक एवं कृषि विषयक समस्याओं के बारे में बहुत सारी चर्चाएँ उनकी हुई, केवल सत्संग नहीं हुआ है। इसीलिए कई लोगों को ये वहाँ पर जो सीआईडी डिपार्टमेंट को भी जो संशय होता था यही था कि वो राजा महाराजा और दीवान जी से मिलते भी थे, उनके साथ रहते भी थे और चर्चा उनकी धार्मिक केवल नहीं होती थी, बाकी सब में भी चर्चा करते थे। पर उनका उद्देश्य कोई पॉलिटिक्स का नहीं था, उनका उद्देश्य राजनीतिक नहीं था। वो केवल इतना ही चाहते थे कि राजा महाराजा और दीवान जी, इनके पास सत्ता है, इनके पास शासन है, इनके पास पावर है, तो इनको यदि समझा दिया जाए तो काफ़ी जो आम जनता का फायदा होगा। उनको यदि हम समझा दें कि आम जनता के लिए क्या-क्या वो करें, उसको यदि कन्विंस करा दिया जाए तो बहुत अच्छा लाभ होगा। इस यही एकमात्र उद्देश्य था। तो इसलिए वहाँ पर उन्होंने देश की आर्थिक, औद्योगिक एवं कृषि विषयक, उस समय कृषि की बहुत बड़ी समस्या थी, बहुत बड़ा एक ड्राउट पड़ा हुआ था। तो ये कृषि की उस जो जब पानी नहीं हो, बरसात नहीं हो, तब भी किस प्रकार से कृषि कर सकते हो, सभी की चर्चा उस समय कर रहे हैं स्वामी जी, <laughs> ड्राईलैंड फार्मिंग की बात। देश की आर्थिक, औद्योगिक एवं कृषि विषयक समस्याओं के बारे में बहुत सारी बातें कि फिर आम जनता को कैसे शिक्षित किया जाए, शिक्षा के बारे में, व्यवस्था के बारे में भी बहुत सारी बातचीत हुई। और वो इतने वहाँ से प्रभावित हो गए दीवान जी कि बाद में बहुत वर्षों बाद एक उनके शिष्य जब गए थे Swami Vivekananda जी के, तब तक में इनकी ये वो रिटायर हो गए थे, वृद्ध उन हो गए थे, तब उन्होंने अपने संस्मरण में कहते थे कि वो Swami Vivekananda जी के बारे में कि बहुत ही अत्यंत मेधावान और जिस प्रकार से वो समझा सकते थे, सामने वाले को अपनी बात को गले में उतार सकते थे, किसी के गले में उतार सकते थे, इतनी उनकी विशेष प्रकार की यह शक्ति थी। ये सब बात उन्होंने कही थी कि अत्यंत मेधावान, प्रज्ञावान तो थे ही, परंतु केवल धर्म के मामले में उनका ज्ञान था गहरा, ऐसा नहीं, एडमिनिस्ट्रेशन के मामले में भी उनका बहुत गहरा ज्ञान था। ये सब बातें उन्होंने बाद में जो उनके शिष्य गए थे उनको बताई थी। ऐसी बात life of Swami Vivekananda Eastern Western Disciple में यहाँ पर की गई है, कोट की गई है। तो ये बात दीवान जी ने अपने साथ ही रखा होगा, क्योंकि जब हरिदास देसाई ने कहा कि ये हमारे खास हमारे पहचान वाले हैं संन्यासी, ये स्वामी जी को मैं बहुत श्रद्धा करता हूँ, तो ऐसा हम अनुमान करते हैं कि दीवान जी ने अपने बंगले में रखा होगा। तो ये जो दीवान जी का जो बंगला है, यह बाद में तो सरकारी ऑफिस हो गई, और यह जो अभी का दरबारगढ़ है उसके बाद पास में अभी भी ये ऑफिस है, और ये यह बंगला अभी भी उपलब्ध है। अभी भी उसकी हालत तो बहुत ख़राब हो गई है, परंतु यह भी एक बहुत बड़ी सौभाग्य की बात, इतना बड़ा भूकंप आया और कच्छ में तो सबसे बड़ा भूकंप आया, और सबसे ज़्यादा तीव्रता वाला जो उसकी जो एपिसेंटर तो वहीं कच्छ में ही थी, ये भुज के बहुत नज़दीक में, और इतना ज़्यादा नुकसान हुआ है भुज में और पूरे कच्छ में। ऐसे तो पूरे गुजरात में हुआ, पर ज़्यादा करके कच्छ में, ज़्यादा उसमें भी भुज में, फिर भी यह बंगला अभी तक खड़ा हुआ है जिसमें स्वामी जी रहे। तो इसको भी मेमोरियल बनाने के लिए हम लोग प्रयत्न कर रहे हैं। तो हम जानना चाहते थे कि इसी मकान में स्वामी जी रहे थे कि नहीं। तो पिछले वर्ष फिर बहुत खोजबीन करके कि मोतीलाल लाल भाई की कुछ रिलेटिव हों तो उनको पूछें कि भाई कौन से मकान में रहे थे। तो उनके एक प्रपौत्री, जिनका नाम है गौरीबेन शोधन, ये अहमदाबाद में रहती है, अभी उनकी तिरासी साल की उम्र है। वो बोलती मैं तो बहुत छोटी थी, पर मैंने ऐसा सुना था कि वह जो दरबारगढ़ के सामने वह जो बिल्डिंग है वही दीवान जी का बंगला कहलाया जाता था और वहाँ पर ही दीवान जी रहते थे। ऐसा उन्होंने यह मानो हमको लिखा है, उसको लिख कर भी दिया है उन्होंने। तो ये एक हम हम अनुमान कर सकते हैं कि इसी इसी मकान में स्वामी जी रहे होंगे और इसीलिए उसको मेमोरियल बनाने का हम लोग अभी प्रयत्न कर रहे हैं। और इसके बाद में जो दीवान जी ने फिर बाद में उन्होंने जो महाराजा थे, महाराव खिंगार जी ती, तीसरे थे उस समय, वो शासन कर रहे थे। बहुत ही भले आदमी और सुसंस्कृत थे, अत्यंत प्रगतिशील थे, वेरी प्रोग्रेसिव माइंडेड, मेधावी थे ये राजा। और बहुत उस समय उनकी उम्र भी बहुत कम थी, इसलिए भी शायद स्वामी जी के साथ उनकी मित्रता इतनी घनिष्ठ हो गई। अठारह सौ छियासठ में उनका जन्म हुआ, मतलब तीन साल उनसे छोटे थे। स्वामी जी का जन्म अठारह सौ तिरसठ, तो स्वामी जी की उम्र उस समय सत्ताईस साल, तो इनकी तो उस समय मात्र चौबीस साल। तो चौबीस साल की उम्र में भी ये महाराज महाराव खेंगार जी तीसरे ने इतनी सारी उपलब्धियाँ कर ली थी और काफ़ी मॉडर्न आउटलुक के थे। अठारह में आप समझ सकते हैं तब उनकी उम्र कितनी रही होगी, और भी चार साल कम कर दीजिए तो उन्नीस साल की उम्र में इंग्लैंड में गए थे, महारानी के साथ मुलाकात हुई थी उनकी और उनको कई टाइटल उस समय मिले, जिसमें कि महाराव का title knight, K N I G H knight का title, grand commander of Indian empire, ऐसे बहुत सारे उनको टाइटल मिले थे। और एक बात हमको हर एक जगह मिलती, जिनसे जिस स्वामी जी मिले हैं उन सबको ये शिक्षा के बारे में कुछ करने की, चाहे राजा हो चाहे दीवान जी, शिक्षा के बारे में कुछ न कुछ चर्चा स्वामी जी की होती थी। शिक्षा, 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 education, education, education alone is the panacea of all our evils. ये स्वामी जी को ये उपलब्धि हो गई थी पूरी परिवार अवस्था में घूम करके। तो हमेशा शिक्षा की बात करते थे, विशेष करके नारी शिक्षा की बात करते थे। जैसा हमने बताया उनकी बहन के आत्महत्या होने के बाद वो चाहते थे कि नारियां अपने पैर पर रहें और आगे बढ़ें और उस प्रकार से अपना विकास कर सकें। तो ये जो महाराजा थे महाराव खेंगार जी, he showed lot of interest in educating girls. कन्याओं की शिक्षा के लिए उन्होंने बहुत सारे प्रयत्न भी किए थे, उसके लिए बहुत तत्पर रहते थे। कई अंग्रेजी किताबों का उन्होंने गुजराती में अनुवाद कराया था, मतलब काफ़ी विद्वान थे। और 1920 में 1920 he was nominated member at the famous round table conference. आप समझ सकते हैं कितना बड़ा ऑनर है। राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के मेंबर के हिसाब से भी उनको नॉमिनेट किया गया था, that is in 1920, 1920 में। तो इस प्रकार से स्वामी जी वहाँ पर महाराव जी के साथ काफ़ी बातचीत करते हैं, दीवान जी के साथ काफ़ी बातचीत करते हैं और फिर वहाँ पर कच्छ के तीर्थ स्थानों में तीर्थ यात्रा के लिए जाते हैं। उन सब की बातें हम लोग कल करेंगे, आज यहाँ समाप्त करें। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम तत्सत। श्री रामकृष्णार्पणमस्तु।